सो, कुछ दिनों पहले मैंने एक चीज़ की थी जिसे मैं नाम देता हूँ Digital Upvaas का, एंड वो चीज़ के इतने सारे पॉजिटिव रिजल्ट्स आए कि मैंने सोचा कि मैं ये चीज़ आपके साथ शेयर करूँ। सो Digital Upvaas, जैसा कि इसका नाम कहता है, ये एक दिन के लिए सारी की सारी डिजिटल चीज़ों से एक उपवास है। जैसे कि हम लोग एक नॉर्मल उपवास या फास्ट करते हैं जिसके अंदर हम लोग एक दिन के लिए कुछ भी फूड नहीं खाते, कोई भी फूड कंज्यूम नहीं करते हैं, वैसे ही इस वाले उपवास में आप कोई भी डिजिटल चीज़ कंज्यूम नहीं करोगे। कंज्यूम इन द सेंस खाओगे नहीं, बट उन्हें यूज़ नहीं करोगे। अब इस चीज़ के कुछ और रूल्स भी हैं जो कि मैं आपके साथ थोड़ी देर बाद शेयर करूंगा इसी वीडियो में, बट उसके पहले मैं आपको बताऊंगा कि ये चीज़ करने का मेरा Reason क्या था, ऐसी कौन सी आफत आन पड़ी कि मैंने ये स्टेप लिया। अब इस चीज़ का सबसे बड़ा Reason था content. मुझे एक्चुअली ऐसा लगने लगा था कि मैं बहुत सारा content कंज्यूम कर रहा हूँ। मीन्स मुझे लग रहा था कि मैं बहुत सारा इंस्टाग्राम यूज़ कर रहा हूँ या बहुत सारी टीवी देख रहा हूँ या यूट्यूब देख रहा हूँ, क्योंकि इन सारे प्लेटफॉर्म्स के ऊपर content होता है। एक इंस्टाग्राम का छोटा सा मीम भी एक content है, ये यूट्यूब वीडियो भी एक content है, एंड टीवी पे जो भी शोज आते हैं ये सारे content है। एंड ये content जो है वो इनडायरेक्टली आपको काफ़ी ज़्यादा इन्फ्लुएंस करते हैं। जैसे कि एक सिंपल सा इन्फ्लुएंस बताऊँ इन सारी चीज़ों का, जैसे कि हम लोग बहुत सारी मूवीज़ या वेब सीरीज देखते हैं तो उसके अंदर सारी चीज़ें पिक्चर परफेक्ट होती है। वहाँ के लोग पिक्चर परफेक्ट होते हैं, वहाँ के सारे के सारे घर, उनके रूम, सब कुछ पिक्चर परफेक्ट होते हैं, जो कि इन द रियलिटी सारी चीज़ें पिक्चर परफेक्ट नहीं होती है। सो ये तो सिर्फ एक काफ़ी छोटा सा एग्जाम्पल दिया मैंने इन्फ्लुएंस का। ऐसे काफ़ी सारे और भी चीज़ें होती है जो आपको इनडायरेक्टली काफ़ी ज़्यादा इन्फ्लुएंस करती है इन सारे content को कंज्यूम कर करके। प्लस सब लोग अलग-अलग सोचते हैं, मतलब मेरी थिंकिंग कुछ और होगी और किसी और की थिंकिंग कुछ और। एंड आप जितना भी content कंज्यूम करोगे, जितने लोगों का content कंज्यूम करोगे, उतना ही आप कंफ्यूज होते जाओगे एंड उतना ही आपके माइंड के लेवल पे कॉन्फ्लिक्ट्स होने चालू हो जाएंगे। मतलब आपके दिमाग के अंदर मेरी थिंकिंग भी होगी, किसी और की भी होगी, एंड वो आपस में झगड़ रहे होंगे। एंड इन सारी चीज़ों का एंड रिजल्ट होता है mood swings. तो अगर आपको बहुत सारे mood swings आ रहे हैं तो इसका एक Reason ये content कंजम्पशन भी हो सकता है। तो अब मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे खुद से Digital Upvaas Try कर सकते हैं, एंड उसके बाद मैं अपना खुद का एक्सपीरियंस एंड रिजल्ट्स आपको बताऊंगा, तो आपको एक क्लियर आइडिया मिल जाएगी। सो Digital Upvaas करने के लिए आपको एक दिन के लिए जो भी डिजिटल स्क्रीन है, मतलब कि आपकी स्मार्ट वॉच है, आपका स्मार्टफोन है, आपका लैपटॉप है, या टीवी स्क्रीन्स हैं, या कोई भी टाइप की डिजिटल स्क्रीन है, उसे आपको अवॉइड करना है। अब यहाँ पे अवॉइड करने का मतलब आपको अवॉइड करना है, ना कि आपके पेरेंट्स को। तो अगर आपके पेरेंट्स टीवी देख रहे हो तो उनकी टीवी मत बंद कर देना कि नहीं मैं Digital Upvaas कर रहा हूँ आप लोग भी बंद करो, ऐसा नहीं। अगर वो टीवी देख रहे हैं तो आप कोई और रूम में चले जाना, सिंपल एज दैट। एंड आपको अवॉइड करना है जितना आप कर पाओ। प्लस यहाँ पे मैं आपको एक और रूल बता दूं कि आप म्यूजिक भी कंज्यूम नहीं कर सकते हो, मतलब आप म्यूजिक भी नहीं सुन सकते हो, बिकॉज म्यूजिक भी आपको इन्फ्लुएंस करते हैं। हाँ, अगर आपको गाना गाना है तो आप गाना गुनगुना सकते हो, बट आप सुन नहीं सकते। और ऑफकोर्स आपको सुनने के लिए भी आपका फ़ोन जो है वो चालू करना पड़ेगा, लेकिन इस Digital Upvaas के टाइम पे आपको आपका फ़ोन एंड आपका जो लैपटॉप है वो पूरी तरह से शट डाउन करना है, टर्न ऑफ करना है। ओके, अब यहाँ पे बहुत सारे लोग बोलेंगे कि ठीक है हमने मोबाइल बंद कर दिया, हमने लैपटॉप बंद कर दिया, लेकिन अभी हम लोग करें क्या बैठे बैठे। So what you can do is आप एक बुक रीड कर सकते हो। अब वो बुक भले ही एक नॉवेल हो या कोई भी बुक हो, लेकिन ट्राई करना है कोई पॉजिटिव वाइब्रेशन वाली बुक हो। तो क्या होगा, आपका जो पूरा ध्यान है वो सिर्फ एक content के ऊपर होगा, राइट। तो एक दिन में आप सौ content के पीछे भाग रहे हो, लेकिन एट द एंड अगर आप कोई एक बुक लेते हो तो आपका पूरा जो फोकस है वो सिर्फ एक बुक के content के ऊपर होगा, जो कि बहुत सारे content से तो बेटर ही है। एंड इस चीज़ का क्लियर आइडिया देने के लिए मैं आपको बताता हूँ कि मैंने क्या क्या किया उस दिन में। सो, उस दिन ना सबसे पहले तो मैंने पूरी नींद ली एंड उसके बाद मैंने एक्सरसाइज किया, मैंने मेडिटेशन की, मैंने कुछ सेल्फ ग्रूमिंग की, जैसे कि मैंने मेरे नेल्स कट किए, मैंने डैपर किया, मैंने फेस पे काम किया। उसके बाद मैंने कुछ घर के काम किए, मैं बाजार गया, सामान लेकर आया एंड देन मैंने एक्टिवा साफ की। मीन्स ये सारे ऐसे काम थे जो कि हम लोग यूजुअली डिले करते रहते हैं, बट उस दिन एक्चुअली मेरा जो भी कॉन्शियसनेस था वो इन सारे कामों पर ही था। बिकॉज अगर नॉर्मल डेज की बात करूँ तो अगर मेरा फ़ोन चालू होता है तो मेरा ट्वेंटी परसेंट ध्यान तो इस अलर्टनेस पे जाता है कि कोई नोटिफिकेशन तो नहीं आई है, तो वहाँ पे हमारा ध्यान होता है। बट उस दिन तो मेरा फ़ोन टर्न ऑफ था एंड लैपटॉप भी नहीं था, तो मुझे इन सारी चीज़ों के ऊपर मेरा ध्यान ही नहीं जा रहा था। प्लस मैंने एक नॉवेल को रीड करना कंटिन्यू किया जो कि बहुत दिनों से पेंडिंग पड़ी थी। एंड बाकी के खाली टाइम में मैं टेरेस पे गया एंड वहाँ पे मैं सारी चीज़ें सिर्फ ऑब्जर्व कर रहा था। ओके, फॉर एग्जांपल क्लाउड्स, आसपास में जो घर थे and birds and dogs, streets पे गाड़ियाँ जा रही थी, ये सारी चीज़ों को एक्चुअली मैं ऑब्जर्व कर रहा था। एंड ये सारा एक्सपीरियंस काफ़ी ज़्यादा पीसफुल था क्योंकि एक्चुअली मैंने ये सारी चीज़ें कभी पहले इतनी नोटिस नहीं की थी। अब मैं आपको कुछ बेनिफिट्स बताऊंगा जो कि मैंने एक्सपीरियंस किए इस पूरे दिन में। So first thing was I felt mentally very relaxed because एक दिन का ब्रेक तो आप खुद को दे ही सकते हो, राइट। सो उस दिन मेरे ऊपर कोई भी काम का प्रेशर नहीं था, ना ही कोई स्टडीज़ का प्रेशर था। एंड मैंने सोच रखा था कि यार जो भी होगा मैं कल से करूँगा, आज का दिन जो है वो पूरी तरह से मेरे लिए ब्रेक है। तो इस वजह से मैंने बहुत ज़्यादा मेंटली रिलैक्स फील किया। Second thing, I felt more connected to the nature. आजकल technology इतनी ज़्यादा बढ़ गई है कि आपके आसपास में आपको बहुत सारी टेक्निकल चीज़ें देखने को मिल जाएगी, जैसे आपका फ़ोन है, आप रास्ते पर चलोगे और आपको कहीं ना कहीं पे वो स्क्रीन दिखी जाएगी। सो, इस वजह से हम लोग जो नेचर है उसे ब्लाइंड स्पॉट में डाल देते हैं। फॉर एग्जाम्पल हम लोगों को ये तो याद होगा कि हमारे घर के सामने ये वाली बिल्डिंग है, ऐसी दिखती है वो, लेकिन हमको ये याद नहीं होगा कि उस बिल्डिंग के आसपास में पेड़ है या नहीं। तो हम लोग ट्रीज जो हैं उसे ब्लाइंड स्पॉट के अंदर डाल देते हैं, हमें याद ही नहीं होता ये सारी चीज़ें। बट उस दिन मैं technology से एकदम दूर था एंड मैं सब कुछ ऑब्जर्व कर रहा था, तो इस वजह से मुझे काफ़ी ज़्यादा कनेक्शन फील हो रहा था नेचर के साथ, एयर के साथ, नेचर के साथ। Point number three, I was in the present moment. उस दिन मैंने एक्चुअली डिसाइड कर लिया था कि आज ना ही मैं मेरे पास्ट के बारे में कुछ सोचूंगा, ना ही मेरे फ्यूचर के बारे में। So at the end I was in the present moment. मैं हर चीज़ जो भी कर रहा था वो पूरी कॉन्शियसनेस के साथ कर रहा था। सो, अगर मैं मेरी एक्टिवा भी साफ कर रहा था तो वो पूरी कॉन्शियसनेस के साथ कर रहा था। नॉर्मली जब मैं ये चीज़ करता हूँ तो मेरा दिमाग कहीं और होता है, लेकिन स्टिल मैं वो काम कर रहा होता हूँ। बट उस दिन मैं हर चीज़ को करते करते मैं मेरी कॉन्शियसनेस में था, ना ही मैं फ्यूचर में था, ना ही मैं पास्ट में था। सो, अगर यहाँ पे मैं आपको एक एग्जांपल दूँ तो अगर आप इंस्टाग्राम पे कोई मीम पढ़ते हो जिसके अंदर कुछ ऐसे वर्ड्स होते हैं कि पास्ट मेरा थका हुआ है, फ्यूचर का कोई अता पता नहीं है, लेकिन स्टिल मैं यहाँ पे लेजी हूँ, या ऐसा कुछ भी मतलब छोटा मोटा कोई मीम हो, तो उसके अंदर ना आप फ्यूचर वर्ड पढ़ोगे या पास्ट वर्ड पढ़ोगे, आपके दिमाग के अंदर एटलीस्ट समझने के लिए आप समझोगे कि उसे रीड करोगे फ्यूचर मतलब ये होता है, तो कहीं ना कहीं आपके दिमाग के अंदर ये एक ट्रिगर पॉइंट होता है। उस वजह से आप थोड़ी देर बाद देखोगे तो ऑटोमेटिकली ये फ्यूचर वाला टॉपिक आपके ओवर थिंकिंग माइंड में चालू हो जाएगा एंड फिर आप ओवर थिंक करोगे, आप सैड करोगे एंड काफ़ी प्रॉब्लम हो सकती है। ओके, एट द एंड मैं ये बोलना चाहता हूँ, इसी पॉइंट से कनेक्टेड है मेरा फोर्थ पॉइंट जो कि है I had no mood swings. Yes, मतलब पूरे के पूरे दिन में मुझे एक भी मूड स्विंग नहीं हुआ। मैं पूरे के पूरे दिन में पूरी तरह से हैप्पी एंड पीसफुल था। एक भी बार मतलब एक भी सेकंड ऐसा नहीं होगा जब मैं पूरे दिन में सैड हुआ हूँ। क्यों? बिकॉज मैं content ही कंज्यूम नहीं कर रहा था एंड मेरे दिमाग के अंदर ऐसा कोई थॉट आ ही नहीं रहा था जिस वजह से मैं सैड हूँ। Fifth point, I had very less thoughts and I was able to concentrate a lot. उस दिन मेरे दिमाग के अंदर काफ़ी कम थॉट्स आए थे बिकॉज मैं काफ़ी सारी चीज़ों से डिटैच हो चुका था एंड इसी वजह से मैं काफ़ी सारी चीज़ों में कंसंट्रेट कर पाया था। भले ही वो रीडिंग हो या तो स्क्रिप्ट राइटिंग हो, लेकिन मैं हर काम अच्छे से concentration के साथ कर पा रहा था। एंड इसके बाद वाला पॉइंट मेरा पर्सनल फेवरेट पॉइंट है and that is that I was feeling more creative that day. And उस दिन मुझे काफ़ी सारे आइडियाज आए थे मेरी फ्यूचर के रिलेटेड एंड मैं कहानियाँ लिखता हूँ उसके रिलेटेड या इस यूट्यूब चैनल के रिलेटेड, एंड वो सारे के सारे आइडियाज़ मैंने काफ़ी अच्छे से लिखे, उन्हें और इलेबोरेट करके लिखा एंड वो सारे के सारे आइडियाज़ आपको कुछ दिनों में पता चल जाएंगे। सो टू बी ऑनेस्ट, उस दिन मैंने एक चीज़ नोटिस की कि जो पीस मुझे उस दिन मिला वो मुझे तब मिलता था जब मैं बच्चा था। मतलब कि उतना जो पीसफुल माइंड है वो तभी होता है जब हम लोग बच्चे होते हैं, बट उस दिन एक्चुअली मुझे वो एक्सपीरियंस करने को मिला। इसके पहले भी मैंने चार हफ्ते का सोशल मीडिया detox Try किया था। व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम जैसे जो भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स है वो सारे के सारे यूज़ करना बंद कर दिए थे मैंने, बट इवेंचुअली तब मैं यूट्यूब बहुत ज़्यादा कंज्यूम करने लगा था। बट अगर मैं इस बार की बात करूँ तो इस बार मैंने एक्चुअली फ़ोन भी हाथ में नहीं उठाया, मतलब कुछ भी यूज़ नहीं किया, कोई content ही नहीं देखा। तो इस वजह से इस चीज़ का जो आउटकम था वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा था and that is why I will recommend this thing to all. अब कुछ लोग बोलेंगे कि यार मेरे पास तो इतना टाइम ही नहीं है कि मैं मेरा पूरा एक दिन वेस्ट करूं। अब मैं उन लोगों को बोलूँगा कि यार एटलीस्ट आप खुद के लिए एक दिन निकाल ही सकते हो। मतलब आप ये चीज़ संडे को भी कर सकते हो, अगर ज़्यादा काम है तो सैटरडे को ही मोस्ट ऑफ काम पता सकते हो एंड संडे को पूरा दिन आप ये digital upvaas Try कर सकते हो। So yeah I will recommend this thing to everyone. So I hope this video was helpful. Thank you for watching this video. I will be next time very soon.